बारिस का हालत रहते हो चुका है कर दोस्तों यह वारे टैंटे जहां है जहां है और यहां पर हर्याली बहुत ज्यादा है देख सकते हो बगर में एक नजी बेरी है इसके साउंड राद बर खौद परीमीन आई है और आप देख सकते हो कि आपके आपया दिखाते हैं आगे पो अभी यह रसता है कि अगया देख सकते हैं पर अगार नदी की भेती हुई आवाद सुन सकते हैं कि इतनी सकते हैं कि इतनी क्लियर आवा जार गे है तो अब थोड़ा आगे जारे लंच करने जारे बहार आपको बताएंगी है आज पास कौन सी जगा है अच्छी जगा जहां आप लंच के लिए कर दा तकते हो अगर यहां पर आपको लंच नहीं करना है तो एंड लुके दर लोकेशन देखें वेदर इस सो गुड़ एंड एं छुड़ो चलते अब है पर देली में इतने पहार कभी चड़े ने इचाए घवाभी यहां चयर चड़के थोड़ा सा जो शेड़के थोड़ा सास ही फूल रहे तरह दढ़ दो रहे हैं आदर चूड गई है ताल बहुत पहर चड़ना पड़ेगा एंड लुक अधर अधर इस भाइक अधर जुआ जो पाशिन आपके नहीं हो रखिए पाइक नहीं है तो अधर पाइक में पैटे हुए है इसना पाइक पाइक नहीं है बाई करते हुए नहीं है जो आप अधर देख सकते हैं तब फ्यारा लेटीव है वाहा हुआ है यह मैं देली उसमा भारी दोरी है दोस्तों अभी हम यहाँ रुख हुए जील दर्संग के पास खाना खाने के लिए अपना लंच ब्रेक अभी हम यहाँ पर और भूंबरे देखते लंच करके बताएंगे कि और सामने जील है तो खाके बताएंगे कि खाना के से दोस्तों हमारे लंच में आज आए दाल चने के दाल और भाद राइता यह चटनी है दाल थोड़ी है चनी के सब्जी और चटनी राइता वह यह दाल नहीं है दोस्तों तो अभी हमने खाना खालिया खाना बहुत ही बढ़िये गुनाएं वाता और इसका नाम है जील दर्संज और अंजला के बताएंगे और यह कौन ही जगाई है यह यहाँ सुरीदर अच्छा रहिए यह कब से बिस्स कर के अभी हैν और अभी है इनगा है अच्सें इ ​ रहे और रहे हैं और नौर्मल जो खाना है दाल चावल तो पचास उपर और रोटी दाल सब्सक्राइब चलो बढ़ी है चलो यह आप को मिल जाएगा कोंची जगा था फेसे बोदा ना सुरीधार सुरीधार चलो ठीक है जो नहीं पचास उपे में इन्होंने दावा के खाओ जितना पेर भर के यह एक बढ़ ले लो और वह घुग गया नहीं पचास में आपको जिल सब तब तब एड नहीं बर सकता तब आप मांके इंके खा सकते हो पहाड़ों में यही चीम बहुत बढ़ीा लगता है जैसे देली में जाओगा तो बहुत बचास नहीं में अब पीछे में तब देश आप देखे सकते हैं तो आपको अब एक फूल है तो पूल दिख रहोगा बहाँ से अब वहाँ जा के आप पूल दोस्तो यह हमारा ठर्टे है इला अब ही हम कहलते नास्ता करने करो के दिली के तरब से